Welcome back to Vikas lifestyle. आज हम बात करेंगे किया एसयूवी के बारे में। Seltos फर्स्ट जनरेशन का फेसलिफ्ट मॉडल आप ये देख रहे हैं, जो मिलता है आपको सिंगल डीजल और दो पेट्रोल इंजन के साथ में। टोटल 28 वेरिएंट मिलते हैं आपको seltos में। शुरू होता है बारह लाख पचहत्तर हज़ार रुपये से लेकर चौबीस लाख तीस हज़ार रुपये तक ऑन रोड लखनऊ। ये सामने जो आप मॉडल देख रहे हैं Base Model एच टी ई, जो अवेलेबल है डीजल एंड पेट्रोल में। पेट्रोल इंजन के साथ ये मॉडल ऑन रोड पड़ेगा बारह लाख पचहत्तर हज़ार रुपये का और डीजल इंजन के साथ पड़ेगा चौदह लाख पचासी हज़ार रुपये। कुछ इस तरीके से की मिलेगी आपको, जिसमें मिलेगा आपको लॉक, अनलॉक, बूट ओपन करने के लिए ऑप्शन। यहाँ मिलेगा आपको फ्लिप की। फ्रंट प्रोफाइल भी मिलेगी आपको किया की signature tiger nose grille, matte black finish मिलेगा आपको सेंटर सेक्शन में। एलईडी स्वीपिंग लाइट गाइड का फीचर्स नहीं मिलता आपको इस वेरिएंट में। यहाँ आपको सिल्वर फिनिश मिलेगा। डायमंड नल्डिंग पैटर्न डिजाइन मिलता है आपको ग्रिल के चारों तरफ। किया का लोगो मिलता है आपको इंजन बोनेट पे। बाई फंक्शन प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलते हैं आपको इस वेरिएंट में, जो काम करेगा हाई बीम और लो बीम के साथ में। क्रोम इंसर्ट्स मिलेगा आपको हेडलैम्प्स पे। डीआरएल का फीचर्स अवेलेबल नहीं है। सिल्वर स्किड प्लेट का फीचर्स मिल जाता है आपको फ्रंट बम्पर पे। ऐसा दिखता है इसका इंजन बोनेट। यहाँ मिलेगा आपको डुअल वाइपर वॉशर का सेटअप। ए पिलर मिलेगा आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में। यहाँ मिलेगा आपको shark fin antenna. Body colour door handles, body colour ORVM मिलेंगे। ये है Base Model, इसलिए ओआरवीएम पे आपको टर्न इंडिकेटर नहीं मिलता। ये मिलेगा आपको फेंडर पे। इधर मिलता है आपको black steel wheel, silver wheel cover के साथ में। एलॉय व्हील आप एसेसरीज में लगवा सकते हैं। ऑल फोर डिस्क ब्रेक का फीचर्स मिलता है आपको seltos में स्टैंडर्ड, चाहे आप Base Model लें या टॉप मॉडल। बात करें डायमेंशन की तो लेंथ मिलेगी आपको चार हज़ार तीन सौ पैंसठ एम एम, विड्थ मिलेगी अट्ठारह सौ एम एम, हाइट मिलेगी सोलह सौ पैंतालीस एम एम, व्हील बेस मिलेगा आपको छब्बीस सौ दस एम एम। क्रेटा से कंपेयर करें तो लेंथ आपको थर्टी फाइव एम एम ज़्यादा मिलेगी। टायर सेक्शन मिलता है आपको two zero five by sixty five R sixteen. Suspension setup की बात करें तो फ्रंट में मिलेगा आपको कॉइल स्प्रिंग के साथ में मैकफर्सन स्टड, रियर में मिलेगा couple torsion beam axle suspension. Wheel arch cladding का भी फीचर्स मिल जाता है आपको इधर। Side under body, side door cladding का फीचर्स भी मिलेगा। व्हील्स के बीच में मिलेगा आपको किया का लोगो। और ऐसे दिखता है इसका complete rear profile look Seltos के Base Model का। स्टैंडर्ड 15 सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं आपको seltos के बेस वेरिएंट में। एलईडी टेल लैंप्स का फीचर्स नहीं मिलता आपको बेस वेरिएंट में। यहाँ मिलता है आपको हेलोजन बल्ब का सेटअप। यहाँ मिलेगा आपको किया का logo. Rear defogger, rear wiper का फीचर्स नहीं मिलेगा। यहाँ मिलेगा आपको seltos की बैजिंग। रियर बम्पर में मिलेगा आपको चार रिवर्स पार्किंग सेंसर। रियर में मिलेगा आपको skid plates, exhaust tail pipe. Warranty की बात करें तो तीन साल अनलिमिटेड किलोमीटर्स की वारंटी मिलती है। फाइव इयर्स के लिए एक्सटर्नल वारंटी का ऑप्शन है, जो सितंबर मंथ में आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी।
तीन साल का रोड साइड असिस्टेंट भी मिलेगा, जिसे आप एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। Front engine, front wheel drive का लेआउट मिलता है आपको seltos के हर एक मॉडल के साथ में। सेफ्टी फीचर्स में बेस वेरिएंट में मिलेगा आपको six airbag, ABS with EBD, brake assist system, hill start assist control, electronic stability control, vehicle stability management, high line tyre pressure monitoring system, all four disc brake, rear parking sensor, emergency stop signal, engine immobiliser, speed sensing auto door lock, impact sensing auto door unlock, burglar alarm, high speed alert system, front seat belt with pretensioner, front and rear में three point A L R seat belts. आइए इसका बूट खोल के देखते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन मिलेगा आपको यहाँ पे। यहाँ आपको 433 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। Like Hyundai Creta. Rear partial tray का फीचर्स नहीं मिलता आपको इधर। यहाँ मिलेगा आपको स्टील स्पेयर व्हील्स और टूल किट। अगर आपको और ज़्यादा स्पेस चाहिए तो आप सेकेंड रो सीट्स को फोल्ड डाउन कर सकते हैं। यहाँ मिलेगा आपको इमरजेंसी एग्जिट का ऑप्शन। आइए बूट क्लोज करते हैं। हुंडई किया के के टू प्लेटफॉर्म पे बनी है Kia seltos, जिस पे हुंडई और किया की गाड़ियाँ बनती हैं। और ऐसे दिखते हैं इसके हेडलैम्प्स ऑन होने के बाद में। ऐसे मिलता है इसका फ्रंट प्रोफाइल का सेटअप। एलईडी लाइट का सेटअप मिलता है आपको अपर वेरिएंट में, जो अभी अवेलेबल नहीं है। इंडियन मेड seltos को ग्लोबल एनकेप में मिली है थ्री स्टार रेटिंग, चाइल्ड में मिली है इसको टू स्टार की रेटिंग। वर्ल्ड में सात जगह इस गाड़ी की असेंबली होती है। Uzbekistan, Vietnam, Ecuador, Austria, China, South Korea और अनंतपुर आंध्र प्रदेश। होंगसियोक चोई ने डिजाइन किया है Kia seltos को। 22 अगस्त 2019 को सबसे पहले लॉन्च हुई थी Kia seltos और इसका फेसलिफ्ट वर्जन लॉन्च हुआ था 4 जुलाई 2023 को, जो आप सामने देख रहे हैं। अभी आप इसका इंपीरियल ब्लू कलर देख रहे हैं। आइए रियर का पैसेंजर साइड डोर खोल के देखते हैं। ब्लैक कलर की मिलती है यहाँ पे आपको डोर पैडिंग्स। दोनों रियर डोर पे चाइल्ड सेफ्टी लॉक मिलेगा। यहाँ मिलेगा आपको पावर विंडो के control, satin silver inside door handles मिलेंगे। Base model में रियर विंडो सनशेड मिलेंगे आपको। और ऐसे दिखता है इसका इंटीरियर सेकंड रो का। फैब्रिक सीट अपहोल्स्ट्री मिलती है आपको यहाँ पे। दो फिक्स्ड हेडरेस्ट मिलेंगे, three point A L R seat belts मिलेंगी। सेकंड रो सीट्स पे आपको आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट का फीचर्स नहीं मिलेगा। रियर में आपको आर्मरेस्ट का भी फीचर्स नहीं मिलता बेस वेरिएंट में। यहाँ मिलेगा आपको रियर एसी वेंट्स, दो सी टाइप चार्जिंग के पोर्ट, यूटिलिटी स्पेस। यहाँ मिलेगा आपको हैंडल बार हुक के साथ में, रीडिंग लाइट्स। और ऐसे दिखता है बेस वेरिएंट का dashboard. All black interior theme मिलती है आपको इधर। यहाँ पे आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम का फीचर्स नहीं मिलता, आप एडिशनल एसेसरीज में लगवा सकते हैं। ऐसे दिखता है इसका ड्राइवर साइड डोर। यहाँ मिलेगा आपको पावर विंडो के कंट्रोल्स, लॉक अनलॉक करने का बटन। सिल्वर फिनिश के साथ मिलता है आपको inside door handles. Power window के बटन जो मिलते हैं आपको इल्यूमिनेटेड इफेक्ट के साथ में। हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट्स मिलेंगी। फ्रंट की सीट में हाइट एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलेंगे।
यहाँ मिलेगा आपको टायर प्रेशर इंफॉर्मेशन और ऐसे दिखता है इसका इंटीरियर बेस वेरिएंट का। ऑल इंटीरियर ब्लैक थीम मिलती है आपको सिल्वर इंसर्ट्स के साथ में। सिल्वर फिनिश का काम आपको एसी वेंट्स के सराउंडिंग देखने को मिल जाएगा। यहाँ मिलेगा आपको traction control, ISG features, light के कंट्रोल्स। यहाँ मिलेगा आपको बोनट खोलने का लीवर, पैडल्स। आइए ड्राइवर सीट से बैठ के देखते हैं। यहाँ मिलेगा आपको आर्मरेस्ट के अंदर काफ़ी स्पेस, दो ग्लास होल्डर। यहाँ मिलेगा मैनुअल हैंड ब्रेक और यहाँ मिलेगा आपको six speed manual transmission, twelve volt का पोर्ट, यूएसबी पोर्ट। यहाँ मिलेगा आपको single zone common fan, speed control, manual AC, दो एसी वेंट्स मिलेंगे। पीछे मिलेगा आपको हजार लाइट का बटन। म्यूजिक सिस्टम का ऑप्शन नहीं मिलेगा, आप आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं। काफ़ी शानदार डैशबोर्ड की फिनिश मिलेगी। यहाँ मिलेगा आपको ग्लव बॉक्स में काफ़ी space, passenger side vanity mirror. यहाँ मिलेगा आपको ग्रैब हैंडल, तीन ग्रैब हैंडल मिलेंगे, day and night rear view mirror. यहाँ मिलेगा आपको सनग्लास होल्डर, रीडिंग लाइट्स। यहाँ मिलेगा driver side sun visor, power steering wheel का फीचर्स मिल जाता है आपको इधर। स्टीयरिंग व्हील पे भी आपको सिल्वर इंसर्ट्स का काम देखने को मिलेगा। यहाँ मिलेगा आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के कंट्रोल्स। किया का लोगो भी आपको सिल्वर फिनिश में देखने को मिलेगा। यहाँ मिलेगा आपको लाइट के कंट्रोल्स। यहाँ मिलेगा आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। काफ़ी बढ़िया एनिमेशन लुक मिलता है आपको इधर। यहाँ मिलेगा आपको digital RPM meter, adjustable headrest मिलेगा। आइए देखते हैं डीजल इंजन।
यहाँ मिलेगा आपको चौदह सौ तिरानवे CC four cylinder inline four valve DOHC one point five litre C R D I V G T diesel engine, जो पावर प्रोड्यूस करेगा एक सौ चौदह पी एच पी की चार हज़ार आर पी एम पे, टॉर्क जनरेट करेगा दो सौ पचास एन एम का पंद्रह सौ से सत्ताईस सौ पचास आर पी एम पे। कंपनी माइलेज क्लेम करती है ट्वेंटी पॉइंट जीरो सेवन किलोमीटर प्रति लीटर का और ड्राइविंग रेंज है एक बार में फुल कराने पे एक हज़ार पैंतीस किलोमीटर। इस मॉडल को लेने के लिए अगर साढ़े तीन लाख रुपए का आप डाउन पेमेंट कर रहे हैं तो सात साल के लिए मंथली ई एम आई आएगी उन्नीस हज़ार नौ सौ इक्यासी रुपये। यहाँ से भराएंगे आप डीजल, फिफ्टी लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलेगी और यहाँ पे दिया गया है डी ई एफ यानी AdBlue diesel exhaust fluid. गाड़ी में एड ब्लू कब डलवाना है ये आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे दिखाई देगा। एड ब्लू खत्म होने से पहले ही इसे रिफ्यूल करवा लें, जिससे आपको गाड़ी चलाने में आसानी हो सके। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।